नवस्कार दोस्तों मैं हूँ समर आप देख रहे हैं फैमिली गुरू फैमिली गुरू में आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है चलिए शुरुआत करते हैं आज कि इस खास एपिसोड की दोस्तों हर दिन किसी ना किसी देवी देवता को समर्पित किया जाता है हर एक दिन हमारी जिन्दगी में एक अलग महत्तु रखता है ऐसे तो हम कई उपाय करते हैं लेकिन सही उपाय करना बहुत अनिवारिया है इसे हमें सही फल मिलता है और हमारी जिन्दगी खुश्यों से भर जाती है मालक्ष्मी की पूजा करने की यूँ तो बहुत सारे दिन है लेकिन शुक्रवार का दिन मालक्ष्मी को समर्पिद है इस दिन मा को प्रसंद रखने और उनकी कृपा पाने के लिए भक्त व्रत रखते हैं इस दिन पूरे विदी विदान से मा की पूजा की जाती ह मालक्षमी धन की देवी है और जिन पर भी इनकी किरपा होती है उसके जीवन में कभी भी धन और वैभाव की कमी नहीं होती है शुक्रवार का दिन शुक्र ग्रह या शुक्रदेव से भी संभंदित माना जाता है शुक्रदेव को सुख, सोंदरिय, रोमेंस का कारक माना जाता है माना जाता है कि शुक्रवार के दिन पूरी श्रधा और समरपड के साथ कुछ खास उपाई करने से जीवन में हमेशा बरकत रहती है शुक्रदेव की कृपा से जीवन में किसी भी तरहा की कमी नहीं होती है आई जानते हैं इन खास उपायों के बारे में मा लक्षमी और शुक्र ग्रह की कृपा प्राप्त करने के लिए शुक्रवार का व्रत रखना बेहत कारगार उपाय है इसे घर में सुक सम्रदी आती है माता लक्षमी और शुक्र देव कभी भी गंगी में वास नहीं करते इसलिए इनकी कृपा चाहते हैं तो अपना वातावर शुद रखें और घर में साफ सफाई पर भी विशेज रूप से ध्यान दे शुक्रवार के दिन सफेद रंग से संबंदित होता है इसलिए इस दिन जादे से जादा रंग का इस्तमाल करना चाहिए शुक्रवार के दिन सफेद रंग के वस्तर पहन कर ही पूजा पाट करना चाहिए वरत रखने के साथ ही इस दिन शुकर ग्यहसे संबंदित चीजों का दान करना भी शुब रहता है शुकरवार के दिन सफेद रंकी चीजों का दान जैसे की चावल, दू, ढही, आटा और मिश्री दान में ते सकते है इसके अलावा शुक्रवार के दिन चेटियां और गाये को आटा खिलाना शुक्रदेव की कृपा होती है भगवान विश्णु के बिना मा लक्ष्मी की पूजा अधूरी मानी जाती है इसलिए शुक्रवार के दिन भगवान विश्णू और लश्मी का साथ में पूजा करनी चाहिए यानि कि इन दोनों की साथ में पूजा करनी चाहिए इससे धन धान्य और वैभव की प्राप्ति होती है तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि शुक्रवार के उपाए आपको बेहत पसंद आये होंगे बस जल्दी से आप इन्हें शामिल करी अपनी जिंदगी में और अपनी जिंदगी को खुशाल बनाईए और देखते हैं यह फैमली गुरू नमस्कार